जय माता दी भक्तों, आज का जो वीडियो ये उन सब भक्तों के लिए है जो अक्सर मुझसे सवाल करते हैं, गुरुजी हम ऐसी कौन सी चीज़ें ना करें अपने मंदिर के आसपास जिससे हमें नकारात्मक परिणाम यानी कि कुछ नेगेटिव रिजल्ट आपको मिल सकता है, या आपको ऐसी गलतियाँ नहीं करनी चाहिए। क्योंकि हिंदू धर्म में पूजा पाठ ईश्वर के प्रति अपना सम्मान दर्शाने का एक तरीका होता है। माना जाता है कि रोजाना पूजा अर्चना करने से घर में नकारात्मकता जो है और नकारात्मक ऊर्जा जो है वो हमेशा दूर रहती है और सकारात्मक ऊर्जा का प्रभाव बना रहता है। लेकिन अगर आप मंदिर के पास इन चीज़ों को रख देते हैं ना, तो आपको इसका बुरा परिणाम भी भुगतना पड़ सकता है या बुरा परिणाम का सामना भी करना पड़ सकता है। ऐसे में जो गलती, जो भूल आप कर सकते हो ना या कर रहे हो, उसको सचेत करने के लिए मैंने ये वीडियो बनाया है। आप लोगों से निवेदन है, उसको अभी वीडियो सुनने के बाद से ही तुरंत अपने मंदिर के आसपास से हटा देना, वरना सच में आपको उसका दुष्परिणाम आपको भुगतना पड़ेगा। सबसे पहली चीज़ जो मैं बताने जा रहा हूँ वो है, यदि कोई व्यक्ति अपने घर के मंदिर के आसपास पितरों या पूर्वजों की तस्वीर लगाता है ना, तो इससे व्यक्ति को बुरे परिणाम देखने को मिल सकते हैं। ऐसी स्थिति में तुरंत ही आपको पितरों की तस्वीर को वहाँ से हटा देना चाहिए। पितरों की तस्वीर लगाने के लिए दक्षिण दिशा सबसे सही मानी गई है। दक्षिण यानी कि south direction, south direction facing आप अपने पितरों का फोटो अगर लगाना चाहें तो छोटा सा फोटो लगा सकते हो, परंतु अपने मंदिर के आसपास की किसी भी एरिया पे आप पितरों का कोई भी चित्र या फोटो ना रखें। इससे आपके लिए नकारात्मक ऊर्जा का प्रभाव घर में बढ़ता जाएगा और जिसके कारण आपको दुष्परिणाम भुगतना पड़ सकता है। अगली जो चीज़ है मंदिर पे या मंदिर के आसपास नहीं रखनी है वो है, यदि कोई भी व्यक्ति कटी फटी धार्मिक पुस्तकों को मंदिर के आसपास रखता है ना, तो इससे भी नकारात्मकता बढ़ती जाती है। इसके अलावा सूखे हुए फूल भी मंदिर में रखना शुभ नहीं माना जाता है। ऐसे में भगवान को चढ़ाए गए फूलों के सूख जाने के बाद उन्हें हटा देना चाहिए। आप समझ रहे हैं ना, एक तो कटी फटी जो पुस्तकें हो गई हैं या थोड़ी सी मतलब, अ, फट गई हैं या कहीं से भी मतलब टेढ़ी मेढ़ी हो गई हैं, जिससे लगता है आपको खुद भी देख के अच्छा प्रभाव फील नहीं होता कि यार ये किताब ऐसे नहीं होनी चाहिए या ये पुस्तक इस तरीके से फटी हुई होनी नहीं चाहिए। या अपने भी कपड़े अगर जब आप पहनते हैं, अपने वस्त्र जब पहनते हैं, तो उसमें पूरा ध्यान देते हैं कि कहीं से कटा फटा ना दिख रहा हो, क्योंकि कुछ भी गंदा दिख सकता है, गंदा लग सकता है, जो आपके भी शरीर को अच्छा नहीं लगेगा और दूसरे देखने वाले को भी अच्छा नहीं लगेगा। सेम उसी प्रकार से अगर आप भी मंदिर में इस तरह की कटी फटी धार्मिक पुस्तकों को रखते हो या फोटोएं या चित्र भगवान के रखते हो, तो इससे भी नकारात्मक ऊर्जा बढ़ती है। नेगेटिव जो एनर्जी है वो प्रकट होने लग जाती है, नेगेटिविटी बढ़ने लग जाती है, जिसके कारण आपको काफ़ी सारी अड़चनों का या दुर्घटनाओं का सामना करना पड़ सकता है। उसी प्रकार से अगर जैसे फूल है, आप 24 घंटे के लिए फूल रख सकते हो मंदिर में। जैसे सुबह आपने तोड़े, पूजा पाठ करा, सुबह तोड़े, पुष्प अर्पण करे भगवान को, उसको पूरा एक दिन रखो, पर दूसरे दिन जब दोबारा पूजन करो आप सुबह का, तो उन्हें तुरंत हटा दें और उनको या तो एक जगह पे पन्नी में या कहीं भी आप इकट्ठा करके रखें और हफ्ते में एक बार उसे जल प्रवाह कर दें। तो इस तरीके से आप कर सकते हो, पीपल के पेड़ के नीचे आप रख के आ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है उसमें। अगली जो चीज़ है जो आपको हमेशा ध्यान रखनी है कि मंदिर के आसपास या मंदिर कक्ष में या मंदिर में आपको नहीं रखनी है, वो है कि कई लोग क्या करते हैं, घर के मंदिर में ना शंख भी रखते हैं, है ना। तो लेकिन अगर vastu shastra के अकॉर्डिंग देखा जाए या vastu shastra देखा जाए तो इसमें बताया गया है कि मंदिर में एक से ज़्यादा शंख नहीं रखने चाहिए, व्यक्ति को vastu दोष भी लग सकता है। इसके साथ ही मंदिर में शनिदेव की मूर्ति रखना भी शुभ नहीं माना गया है। तो अगर आपके घर में कोई भी जो आप देखते हो, घर पे हो या मित्र हो या रिश्तेदार हो, जहाँ भी आप देखें कि मंदिर में एक से ज़्यादा शंख रखे हुए हैं ना, तो उनको तुरंत बोलें कि वो हटा दें उसे, ऐसा ना करें, क्योंकि इससे vastu दोष प्रकट होगा तो घर में जो धन का आगमन जो है वो रुक जाएगा या स्थिर नहीं रहेगा, आपका धन जो है वो बीमारियों में खर्चा शुरू हो जाएगा। इसके साथ ही साथ जैसे मैंने बताया कि शनिदेव की जो मूर्ति है वो घर के मंदिर पे या आसपास नहीं रखनी है, वो हमेशा एक खुले स्थान में उनको रखो या मंदिर बना के, जहाँ मंदिर का वातावरण होता है, जहाँ मंदिर होता है, वहाँ पर शनिदेव की स्थापना होती है, घर पे नहीं होती। अब अगली जो चीज़ है जो आपको मंदिर या मंदिर के आसपास कहीं पर भी नहीं रखनी है, जैसे मैं बता दूँ कि घर के मंदिर में भगवान की आपको रौद्र रूप वाली यानी कि गुस्सेल रूप वाली मूर्तियाँ नहीं रखनी चाहिए बिल्कुल भी, और ये ऐसा सही नहीं माना जाता है शास्त्र के अनुसार। इसके साथ ही अपने मंदिर में कभी भी खंडित मूर्तियों को रखने से भी बचना चाहिए। यदि आपके मंदिर में कोई भी खंडित मूर्तियां हैं या ऐसी स्थिति आपकी बन गई कि कोई मूर्ति थोड़ी सी भी टूट गई है या खरोच आ गई है या थोड़ी सी खंडित हो गई, तो ऐसी स्थिति में उनको विसर्जित आप कर सकते हो किसी साफ जल में, बहते हुए पानी में या पीपल के पेड़ के नीचे उनको रख के आ सकते हो। इससे ये होगा कि जितनी भी नेगेटिविटी होगी आपके मंदिर कक्ष में वो नहीं रहेगी। अगर आप इस तरीके से ये चीज़ें फॉलो करते हो ना, तो मैं आपको गारंटी दे रहा हूँ आधी से ज़्यादा नेगेटिविटी आपके घर की ऐसे ही मिट जाएगी।
अगली जो चीज़ है, जब आप घर में अपना दीपक प्रज्वलित करते हैं तो आपने देखा हो कई बार वो काला हो जाता है या थोड़ा सा ख़राब हो जाता है, या मिट्टी का दिया आप जलाते हैं तो वो कहीं से भी खंडित नहीं होना चाहिए। जैसे अगर आप मिट्टी का दिया प्रयोग कर रहे हो काफ़ी लंबे समय से, तो उसको ध्यान रखें कहीं से टूटा फूटा ना हो, खासकर ऊपर का जो उसका एरिया होता है वो एरिया आपका टूटा फूटा ना हो, उस पर काला ना जमा हो। और अगर आप उसको साफ़ कर सकते हैं, चाहे वो पीतल हो, तांबा हो, चांदी हो, जिस भी प्रकार का दीपक आप प्रज्वलित करते हो उसको आपको हर रोज़ साफ़ करना चाहिए या हफ्ते में एक बार ज़रूर साफ़ करना चाहिए। ऐसा करने से, क्योंकि आप जब दीपक प्रज्वलित करते हो तो उसको एक शक्ति मान के आप प्रज्वलित करते हो, तब उनका ध्यान करके अपने पितरों का नाम लेते हो, अपने इष्टों का नाम लेते हो, अपने कुल देवी कुल देवता का नाम लेते हो। इस प्रकार से आप दीपक प्रज्वलित करते हो तो उस दीपक में इतनी शक्ति होनी चाहिए, इतनी सकारात्मकता होनी चाहिए, इतनी पॉजिटिव एनर्जी होनी चाहिए कि वो आपके घर के वातावरण को पॉजिटिव कर दे। जितनी भी नेगेटिव चीज़ें हैं, जितनी भी नकारात्मक शक्तियां हैं, आपके घर को वो कन्वर्ट करके या उनका तुरंत उसको बदल के सकारात्मक कर दे। तो इस तरीके से आपके घर की जो एनर्जी है वो पॉजिटिव बनी रहेगी। जो कले कलेश आपके होते हैं, जितनी नेगेटिविटी होती है, झगड़े होते हैं घर में या अनबन होती है, वो नहीं रहेगी। इस तरीके से आपको साथ ही साथ ध्यान रखना है कि जितना भी आपका जो पूजा का सामग्री आपकी बच जाती है, यानी कि जब आपने धूप जलाई या दिया जलाया, वो थोड़ा सा कुछ सामग्री दिया की बच गई जलते हुए, या कुछ धूप का जो थोड़ा सा बच जाता है, अगरबत्ती की बच जाती है, तो इनको क्या करना है ना, आप तो साथ साथ इकट्ठा करते रहें और किसी भी पन्नी में या किसी भी कागज़ की थैली में उसको रख दें और उसके बाद हफ्ते में एक दिन बना लें जब आप उसको सारे को जल प्रवाह कर दो। इस तरीके से उसे घर पे कहीं पर भी ना रखें और जितना बचा हुआ सामग्री होती है उसे साफ जल में प्रवाह कर दें। इस तरीके से आपकी जो रुकावटें हैं, काम में अड़चने नहीं आएंगी और पॉजिटिविटी आपके घर पे बनी रहेगी, आपके अंदर पॉजिटिविटी बनी रहेगी। क्योंकि पूजा पाठ का सामान आप इधर उधर ऐसे ही कहीं पर भी ना फेंकें या उसे कूड़े में इकट्ठा ना करें, उसको अलग से साफ जल में प्रवाह करें। ऐसा करने से आपको पाप भी नहीं लगेगा और आपके जो बिगड़े काम होंगे वो भी बनेंगे। साथ ही साथ आपको ध्यान रखना है, जैसे आप दीप प्रज्वलित करते हैं, माचिस की तिल्ली के अलावा आप किसी से नहीं करेंगे और जो माचिस की तिल्ली बच जाती है उसे मंदिर के आसपास कहीं पर भी नहीं रखेंगे। जली हुई माचिस की तिल्ली जो होती है वो नकारात्मकता फैलाएगी आपके मंदिर के एरिया के आसपास। तो जितनी भी जली हुई माचिस की तिल्लियाँ होती हैं उनको चाहे तो बाहर आप कूड़े में फेंक दें या कहीं भी बाहर उसको विसर्जित कर दें या कहीं भी रख दें, परंतु मंदिर में जलाने के बाद उस माचिस की तिल्ली को आपको नहीं रखना है। ऐसा करने से भी नेगेटिविटी बढ़ती है। तो कुछ चीज़ें हैं जिनको आपको ध्यान रखना चाहिए। और मंदिर में आप साफ़ सफाई करना चाहते हैं तो रोज़ करने की ज़रूरत नहीं है, हफ्ते में एक बार, जैसे शनिवार का दिन सबसे सही दिन है या संडे का दिन सबसे सही दिन है जिस पे आप अपने मंदिर की साफ़ सफाई कर सकते हैं। ध्यान रखें कि उसमें वहाँ जाले ना लगे हों और जो मंदिर के बर्तन हैं जो आप प्रयोग करते हैं उनको भी साफ़ सुथरे कर सकते हैं। तो मंदिर में जब भी आप कोई भी सामग्री प्रयोग करेंगे, जैसे बर्तनों का प्रयोग करेंगे, तो ध्यान रखें जो आप घर के जो एल्यूमिनियम के बर्तन होते हैं, स्टील के बर्तन होते हैं, ये चीज़ों का प्रयोग मत कीजिए। आप चाहें तो अगर हो सके तो आप कांसे की थाली का प्रयोग कर सकते हैं, तांबे का प्रयोग कर सकते हैं। तो ये पूजा में बहुत पवित्र माने गए हैं और इनका प्रयोग आप जल अर्पण के लिए भी सूर्यदेव को आप प्रयोग कर सकते हो, तांबे का लोटा, ठीक है, इस तरीके से। और जितनी भी पूजा की सामग्री है यानी कि बर्तन है, उस पर नाले का धागा जिसे रोली धागा बोलते हैं ना, मौली धागा जिसे बोलते हैं, वो आप ज़रूर उस पर बांधें। तो ऐसा करने से भी पॉजिटिविटी बनी रहेगी, आपके मंदिर की भी सुरक्षा रहेगी और जितनी भी नेगेटिव एनर्जी होगी वो समाप्त होती जाएगी। वीडियो अगर पसंद आ गया ना, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो, ज़रूरतमंद लोगों के साथ शेयर करना ना भूलें। कमेंट में जय माता दी लिख दें। सभी भक्तों को जय माता दी, जय माँ डाट काली।